Hello friends, trade learners channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं nifty futures पर पाँच मिनट के candle chart पर किस तरह से दोस्तों intraday trading की जाती है। दोस्तों आज दोस्तों nifty futures का जो है चार्ट होगा दोस्तों, उसके ऊपर दोस्तों हम देखेंगे कि nifty futures पर पाँच मिनट के candle chart से किस तरह से दोस्तों आप intraday trading कर सकते हो। और दोस्तों intraday बेसिस पर फ्यूचर लॉट्स की मदद से दोस्तों intraday trading के थ्रू काफ़ी अच्छा दोस्तों रिटर्न बना सकते हो। ठीक है, तो दोस्तों आज के वीडियो का यही मेन टॉपिक रहेगा और दोस्तों आज हम इसी विषय पे बात करेंगे। दोस्तों वीडियो पर हम आगे बढ़ें उससे पहले मैं बताना चाहता हूं कि अगर आपने दोस्तों trade Learners की प्लेलिस्ट को नहीं देखा है, जाके देखिए, उनका लिंक आपको description box में मिल जाएगा, जहां से आप trading सीख सकते हो। ये technical analysis की प्लेलिस्ट है, इसके अलावा banknifty की strategy पे भी ऑलरेडी प्लेलिस्ट बनाई हुई है और nifty option strategy के ऊपर दोस्तों अलग से एक प्लेलिस्ट ऑलरेडी उपलब्ध है दोस्तों, जो कि ऑप्शन से ज़्यादा डील करती है। अभी दोस्तों हम फ्यूचर्स के ऊपर, nifty futures के ऊपर काफ़ी सीरीज़ बनाने वाले हैं और कई तरीके से दोस्तों आपको stock market को गहराई से technical analysis हो या फिर ग्लोबल इंडाइसिस के बेसिस पर किस तरह से मार्केट में ट्रेड्स लिए जाते हैं उनको सिखाया जा रहा है यहाँ पे। तो दोस्तों ये video series पूरी आपको काफ़ी हेल्पफुल होगी। और दोस्तों इसके अलावा दोस्तों फाइनेंशियल फ्रीडम के ऊपर वीडियोज़ है, यहाँ पे ऐसे शेयर्स बताए गए हैं जो कि अगर आपने 10 साल के लिए होल्ड किए तो आपको एक बहुत बड़ा रिटर्न देंगे दोस्तों। तो आप इन वीडियोस को जाकर के ज़रूर देखें। इसके अलावा दोस्तों हमारी और भी अन्य प्लेलिस्ट है जो कि stock market investment से रिलेटेड है। अगर ये नहीं देखी तो दोस्तों आपको पता नहीं चलेगा कि trade Learners के ऊपर आपको कैसे अब तक कई सारे मल्टी बैगर stocks बताए गए थे दोस्तों, और जिन्होंने दोस्तों आज से एक साल पहले उनको बाई किया होगा तो वो तीन से चार गुने हो चुके हैं दोस्तों। तो दोस्तों इन वीडियोस को जाकर के ज़रूर देखिए, इससे आपकी नॉलेज बढ़ेगी और दोस्तों आपको फ्यूचर के लिए भी समझ आएगा कि stock market में किस तरह से investment किया जाता है और trading की जाती है। तो चलिए दोस्तों अब वीडियो शुरू करते हैं। और दोस्तों अभी हम आ गए nifty फिफ्टी के चार्ट के ऊपर। तो दोस्तों nifty फिफ्टी पे ये एक डे, डेली कैंडल स्टिक का चार्ट है दोस्तों। जैसा कि आप देख सकते हो nifty के चार्ट को देख करके आपको समझ आ गया होगा कि दोस्तों ये एक डेली candle stick chart है। तो ये देखिए दोस्तों जिस तरह से कोरोना के क्रैश के बाद में दोस्तों मार्केट ने रिकवर किया है वो आप देख सकते हो। और अभी जो है हाल फिलहाल में दोस्तों आज जो ये वीडियो बन रही है दोस्तों, जब भी ये रिलीज़ होगी दोस्तों, आज ये वीडियो बन रही है चौदह जनवरी के दिन। और जब आप वीडियो को देख रहे होंगे तो मार्केट को उस वक्त की कंडीशन के हिसाब से भी समझ पाएंगे। अब देखो यहाँ पे हो क्या रहा है, मार्केट में जो है हमने जो हमारी breakout stocks of the day series चल रही है और nifty और banknifty के ऊपर जो हम intraday option trading के बारे में बताते हैं दोस्तों, ऑप्शन ट्रेड्स देते हैं, उसमें जो है आपको पहले ही बताया था कि यहाँ पे अच्छा खासा जो है मार्केट ने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया था, उसके बाद में तेज़ी बन गई थी, ठीक है। तो दोस्तों अभी जो है आज का चूँकि टॉपिक हमारा 5 मिनट के कैंडल चार्ट पर हम कैसे intraday trading करें उसको समझना है। तो पहले तो आपने देख लिया डेली कैंडल स्टिक चार्ट, तो इस डेली कैंडल स्टिक चार्ट से ये समझ आ जाता है कि मार्केट का ट्रेंड किस दिशा में है, ठीक है। अगर आपको ट्रेंड पता चल जाता है तो आपको पता चल जाता है कि मार्केट की डायरेक्शन क्या है। तो देखिए जैसा कि मार्केट की डायरेक्शन अभी जो है ये बेरिशनेस के बाद में दोस्तों वापस से मार्केट ने ट्रेंड पकड़ लिया और एक तेज़ी शुरू हो गई है, ठीक है। तो जब तेज़ी शुरू हो गई है तो दोस्तों एज एन intraday trader हमको जो है तेज़ी में तेज़ी के ट्रेड्स ही लेने होते हैं, ठीक है। वो ज़्यादा रिलायबल होते हैं और ज़्यादा सस्टेनेबल होते हैं और दोस्तों वहाँ पे प्रॉफिट होने की ज़्यादा संभावना होती है। अब हम इसको डेली कैंडल स्टिक से अब 5 मिनट के कैंडल चार्ट पे देखते हैं। अब चूंकि हमको समझ आ गया है कि ट्रेंड जो है तेज़ी का है, तो दोस्तों हमको जो है ऐसे केस में 5 मिनट के कैंडल चार्ट का अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो दोस्तों हमको जो है उस केस में दोस्तों हमको मूविंग एवरेजेस और दोस्तों कैंडल स्टिक्स का यूज़ करना भी पड़ता है, ठीक है। 5 मिनट के कैंडल स्टिक चार्ट को समझने के लिए हमने 5 मिनट का तो चार्ट ओपन कर लिया, लेकिन 5 मिनट के साथ में जो है हमारे पास में जो है ये मूविंग एवरेजेस लगे हुए होने चाहिए। स्पेशली दोस्तों ये जो पचास, पचास कैंडल्स का मूविंग एवरेज होता है, 50, 100, 200 और 20, तो आप यूँ भी कह सकते हो कि 20 डी एम ए, ठीक है, 20 डी एम ए, ठीक है, 50 डी एम ए, 100 डी एम ए, और इसके अलावा दोस्तों आप 200 डी एम ए का जो है मूविंग एवरेज को हमेशा प्लॉट करके रखोगे इसके ऊपर। अब मूविंग एवरेज को प्लॉट कैसे किया जाता है तो वो भी मैं आपको एक आइडिया दे देता हूँ। यहाँ पे ये इंडिकेटर सेक्शन होता है। तो दोस्तों स्पेशली दोस्तों अगर दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे इंडिकेटर्स को, ठीक है, तो इंडिकेटर्स में देखिए ये इंडिकेटर वाला सेक्शन होता है यहाँ पे, ठीक है। इसमें जाओगे तो आप यहाँ पे ई एम ए में एक्चुअली दोस्तों मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल जो आता है यहाँ पे ई एम ए लिखने के बाद में मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल आता है, उसको प्लॉट किया जाता है यहाँ पे। इसको जैसे ही प्लॉट करोगे दोस्तों ये क्लिक करने के बाद में मूविंग एवरेज की लाइन बन जाएगी, ठीक है। लेकिन मूविंग एवरेज की लाइन बनने के बाद में दोस्तों होगा ये कि ये जो मूविंग एवरेज है दोस्तों, ये जैसे अभी यहाँ पे प्लॉट हो गया है 9 का मूविंग एवरेज।
जैसे दोस्तों आपको मैं बताऊं तो यहाँ पे जो है अगर हम इंडिकेटर लगा रहे हैं वापस से ई एम ए और मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल में अगर हम देखें तो ये नाइन का मूविंग एवरेज है, ये छोटा सा दिख रहा होगा आपको, ये नाइन का मूविंग एवरेज है। तो हमको ये जो डिजिट होती है ना इसको चेंज करना पड़ता है और यहाँ पे आपको जो भी मूविंग एवरेज लगाना है, चाहे दस का हो चाहे बीस का हो, बीस का लगाना होगा तो बीस टाइप कर दो और ओके का बटन दबा देना है आपको, ठीक है। उसके बाद में जो है आपका मूविंग एवरेज अप्लाई हो जाएगा। ऐसी ही तरीके से दूसरा मूविंग एवरेज वापस से लेकर के फिर पचास का मूविंग एवरेज आप इस तरह से डाल के ओके का बटन दबा सकते हो, ठीक है। तो आपको जो है दोस्तों इस तरीके से मूविंग एवरेजेस लग जाएंगे। अभी खैर हमको यहाँ पे नाइन के मूविंग एवरेज की ज़रूरत नहीं है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो मैं बताना चाहता हूँ कि डेली candle chart से जब हम पाँच मिनट के कैंडल चार्ट पे भी देखते हैं तो यहाँ पे भी वही मूविंग एवरेज लगे हुए हैं, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे अब किन चीज़ों की हमको ज़रूरत पड़ेगी। देखो हमको जो है दोस्तों पाँच मिनट का candle chart देखने के बाद में जो है ये समझना पड़ता है मार्केट की डायरेक्शन। अब चूँकि हम समझ चुके हैं कि मार्केट ट्रेंड में है और ऊपर ही जा रहा है, ठीक है। तो हम जब भी ट्रेड्स लेंगे दोस्तों तो पाँच मिनट के candle chart के ऊपर इस तरह से लेंगे दोस्तों, जहाँ डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में पैसा जा रहा है, मनी का फ्लो हो रहा है, उसी डायरेक्शन में हमको जो है पैसा डालना है और पैसा निकालना है, बस ये खेल होता रहता है इसमें, ठीक है। अब देखो जैसे जैसे मार्केट जो है दोस्तों यहाँ पे 200 डे के मूविंग एवरेज पे आया, इसमें मार्केट ने सपोर्ट लिया तो 200 डे के मूविंग एवरेज पे आया, तो आपको यहाँ पे बाइंग के ट्रेड्स ढूंढने चाहिए क्योंकि ट्रेंड तो सिर्फ पॉजिटिव ही है, ट्रेंड पॉजिटिव है। तो दोस्तों यहाँ पे अब जब आप ट्रेड्स लोगे, फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये सात जनवरी का दिन था और मार्केट में जैसे यहाँ पे खुलते से एक तो तेज़ी मिल ली, ठीक है, तो ये एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दिखा हमको, ठीक है। तो अगर आप जो है intraday trader हो या फिर दोस्तों आप एक स्कैल्पर हो, आपने टर्म सुनी होगी स्कैल्पर की, ठीक है। स्कैल्पर जो होता है दोस्तों वो छोटे-छोटे स्विंग ट्रेड्स लेता है। उसी तरीके से हमको intraday trading में स्विंग छोटी-छोटी से स्कैल्प लेने, मतलब पच्चीस से पचास पॉइंट, ठीक है, पच्चीस से पचास पॉइंट का दोस्तों हमको जो है यहाँ पे ट्रेड लेना होता है, ठीक है। तो पच्चीस से पचास पॉइंट का ट्रेड कैसे लिया जाएगा, जैसे यहाँ पे देखिए दोस्तों मार्केट खुला, मार्केट में तेज़ी थी, ठीक है। यहाँ पे मूविंग 200 डे के मूविंग एवरेज पे एक अच्छा खासा जो है, अ, बुलिश जो है आपको यहाँ पे दिख रहा है सीन कि मार्केट जो है एक बुलिश पैटर्न बना रहा है। अगर देखें तो यहाँ पे मिक्सिंग हो जाएगी वैसे आज के वीडियो में, लेकिन ये देखिए ये इस तरीके से कप और ये इसके बाद हैंडल, ये हैंडल बनाया है इसने और ये यहाँ से ब्रेकआउट आया। ब्रेकआउट के बाद में जो है ना ये यहाँ पे इस रेज, इस चीज जोन को रेजिस्ट किया, यहाँ पे करेक्शन थोड़ी सी हुई, लेकिन फिर ये जो ब्रेकआउट आया नेक्स्ट डे जब मार्केट ओपन हुआ सात तारीख को, सात जनवरी के दिन, तो फिर उस केस में जो है आपको करना क्या होगा उस केस में आपको यहाँ पे फर्स्ट कैंडल के साथ ही एंट्री लेनी होगी और दोस्तों टारगेट 25 से 100 25 से 50 पॉइंट का ज़्यादा से ज़्यादा रखना चाहिए, ठीक है, ज़्यादा टारगेट नहीं रखना चाहिए। और फिर टारगेट जो है ये भी सोच करके रखा जाता है कि प्रीवियस जो है चार्ट का ये रेजिस्टेंस पॉइंट कौन सा है। तो देखो दोस्तों ये यहाँ पे अगर आप लाइन एक ड्रॉ की जाए, ठीक है, ये लाइन आप देख रहे होंगे तो ये इसके लिए सपोर्ट बन रहा था, तो इसके लिए आप रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की भी थ्योरी अप्लाई हो जाती है साथ ही साथ, ठीक है। तो मार्केट को समझने के लिए आपको कई सारे पैरामीटर समझने पड़ते हैं। पाँच मिनट के कैंडल स्टिक के चार्ट को तो यूज़ करें, लेकिन दोस्तों साथ साथ आप कई सारी चीज़ों को और भी ध्यान रखें, चाहे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कहाँ पे है, मूविंग एवरेजेस कहाँ पे है। जैसे कि ये बताया गया ये 200 डे का पिंक ग्रीन कलर का मूविंग एवरेज है। उसके बाद में दोस्तों आपको ये समझ आना चाहिए कि भाई यहाँ पे 100 डे का मूविंग एवरेज है वो किस तरह से एक्ट कर रहा है, ठीक है। जब आप इन चीज़ों को लगातार करते रहोगे तो आपको जो है दोस्तों पाँच मिनट के कैंडल चार्ट पर जो है trading करने में भी महारत हासिल हो जाएगी। अब देखो दोस्तों थोड़ा सा अब इस चीज़ को यूँ देखते हैं। अब चूँकि कुछ दिन पहले जो है दिसंबर में ये करेक्शन चली थी, ठीक है, ये अगर हम डेली candle chart पर देखते हैं तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो डेली candle chart पर कि यहाँ पे ये जो करेक्शन चली थी, ठीक है, इसके बाद में मार्केट ने कैसे रिएक्ट किया और तेज़ी का ट्रेंड कहाँ से बना था, तो अभी हम उसको समझते हैं, ठीक है। और पाँच मिनट का candle chart आपको और अच्छे से समझ आएगा फिर, ठीक है। तो अभी हम देखें दोस्तों तो ये जो करेक्शन थी, करेक्शन चल के चौदह सोलह हज़ार छः सौ तक रही थी ये, ठीक है। फिर इसके बाद में जैसे ये पैटर्न चेंज होने वाला था तो इसका सिग्नल कहाँ पे मिला था दोस्तों, तो हमको वो समझना होगा कि कहाँ पे से हम बिल्कुल क्लियर जो है एक पॉजिटिव ट्रेंड शुरू हो गया था। तो दोस्तों ये जो है ये सपोर्ट था इस वक्त पे, ये ये जो जो, जो लाइन दिख रही है आपको, अगर हम हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ पे ड्रॉ करते हैं तो ये जो है सपोर्ट था और ये बना हुआ था रेजिस्टेंस, ठीक है। ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये इस तरीके से सपोर्ट और रेजिस्टेंस से बने हुए थे। और उसके बाद में जो है इस लाइन को हम थोड़ा नीचे ले आते हैं, ये सपोर्ट और ये रेजिस्टेंस बने हुए थे। ये पाँच मिनट का candle chart है, सपोर्ट ये रहा और रेजिस्टेंस ये रहा। मार्केट ने जब तक ये ब्रेक नीचे किया था तो ब्रेक डाउन था, तो हमको जो है गिरावट में तो गिरावट के ट्रेड लेने थे, लेकिन जैसे ही तेज़ी शो की तो पहला सिग्नल तो हमको दोस्तों मार्केट का कि मार्केट में तेज़ी आ रही है वो इस गैप अप के साथ खुल के ये जो साइडवेज हो गया मार्केट वहाँ से मिलता है। यहाँ पे इसलिए मिलता है दोस्तों क्योंकि ये एक ऐसा जोन था जहाँ पे बायर्स और सेलर्स के बीच में जो है एक वो एक बहुत जंग सी चल रही थी, ठीक है। और उसके साथ में आपने यूज़ किया मूविंग एवरेजेस का भी, ठीक है, मूविंग एवरेजेस का भी यूज़ किया। मैं एक वीडियो बनाऊंगा दोस्तों जिसमें मैं प्रॉपर तरीके से आपको कैंडल स्टिक्स भी बताऊंगा, ठीक है। और नेक्स्ट जो वीडियो होगी वो कैंडल स्टिक के बारे में होगी, और कैंडल स्टिक के बाद में दोस्तों आ, किस तरह से कैंडल स्टिक का भी इसमें यूज़ किया जाता है जब आप intraday trading कर रहे हो। और साथ में आप जो है ये भी आपको बताया जाएगा कि कैंडल स्टिक के अलावा ये मूविंग एवरेज का जो है किस तरीके से यहाँ पे यूज़ किया जाता है, क्योंकि दोस्तों एक वीडियो जो होती है उसमें सब चीज़ें नहीं कवर की जा सकती है। तो मूविंग एवरेजेस का भी जो है किस तरह से यूज़ किया जाता है यहाँ पे, ठीक है, तो वो भी बताया जाएगा। इसलिए मैं दोस्तों आपको बार बार कहता हूँ कि अगर आपने हमारी प्रीवियस वीडियोस को नहीं देखा है तो जा कर के उनको देख लीजिए दोस्तों। इसके अलावा मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि दोस्तों हमारा जो है trade Learners का telegram channel है, इसको जा कर के ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों। Trade Learners के telegram channel पे आपको बहुत सारी इंपॉर्टेंट लिंक्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, बहुत सारा educational content trade Learners के telegram channel पर ही उपलब्ध होगा दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों हमने trade Learners का Facebook page भी बना रखा है, उसको जाके भी एक बारी सर्च करें दोस्तों। और साथ ही साथ अगर आप दोस्तों अपने जीवन में बदलाव चाहते हैं तो human resources India नाम से दोस्तों हमने जो है अपना एक प्लेटफॉर्म बना रखा है, जहाँ पे हम बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोज़ जो है वो शेयर करते हैं, जो आपको जो है बहुत अच्छे से जो है दोस्तों फाइनेंशियली तो फ्री करेगी, लेकिन लाइफ के बारे में भी जो है, जीवन के बारे में भी बहुत इंपॉर्टेंट लर्निंग्स मिलेगी। कई स्टूडेंट्स को करियर काउंसलिंग की ज़रूरत होती है तो इंपॉर्टेंट वीडियोस प्रोवाइड की जाती है, जिनसे दोस्तों उनको पता चल जाए कि पूरे यूट्यूब पर या फिर पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड कई लोग हैं जो अच्छा काम कर रहे हैं और वो किस तरीके से जो है इन चीज़ों से सीख सकते हैं। तो आप इनको भी जाकर के दोस्तों ज्वाइन करिए। आपको ये जो लिंक है दोस्तों description box में मिल जाएगा और stock market की इम्पोर्टेंट बुक्स भी मिल जाएगी। चलिए वापस से आते हैं दोस्तों nifty 50 के चार्ट पर और दे, दो, दोस्तों देखते हैं कि आज जो है दोस्तों किस तरीके से ये आ, अब ये देखिए 5 मिनट के चार्ट पे जैसे वो ट्रेंड जो हमने बात की थी दोस्तों, बेरिश ट्रेंड बना हुआ था, तो बेरिश से जो है बुलिश कब हुआ, तो बुलिश होता है यहाँ पे जाकर के, यहाँ पे जाकर के जैसे ही इसने अपने मूविंग एवरेजेस को एक तरीके से ये मान लीजिए, कई लोग इसको कहने के लिए टेक्निकल भाषा में ये कहते हैं कि जब 50 का मूविंग एवरेज 200 के मूविंग एवरेज को ब्रेक कर देता है, क्रॉस कर लेता है, तो इसको जो है दोस्तों इसको बोला जाता है ये एक सिग्नल है मार्केट में तेज़ी का, ठीक है, बुलिश पैटर्न है, ठीक है, बुलिश पैटर्न है ये एक, ठीक है। तो आप जो है दोस्तों ये भी यूज़ कर सकते हो। और दोस्तों यहाँ पे आपको पता चल जाता है कि भाई बुलिश पैटर्न चालू हो चुका है, ठीक है। ये जब फिफ्टी फिफ्टी का जो मूविंग एवरेज है आप देख सकते हो, ये ब्लू कलर की लाइन जो है ये फिफ्टी का मूविंग एवरेज है, ठीक है, ब्लू है, ठीक है, नेवी ब्लू जो भी लाइन है ये, ठीक है, इसको देख सकते हो। और इसने जैसे ही यहाँ पे ग्रीन लाइन को कट किया, इसका मतलब आप यहाँ पे भी समझ सकते हो, डिसाइड कर सकते हो कि भाई अब मार्केट में जो है तेज़ी आने वाली है, ठीक है। तो ये भी एक सिग्नल होता है, ठीक है। तो यहाँ से भी आपको एक आइडिया लग जाता है कि अब मार्केट का ट्रेंड जो है बेरिश से बुलिश होने वाला है। तो फिर इस तरीके से जो है दोस्तों ये इसके बाद इसने जो है कंसोलिडेट करने के बाद में एकदम से जो तेज़ी दिखाई, ठीक है। तो उसके बाद में जो है मार्केट में फिर लगातार तेज़ी जारी है। लेकिन अब चूंकि बात कर, हम कर रहे हैं intraday trading की, तो intraday ट्रेड्स कैसे लोगे भाई इसमें? तो देखो दोस्तों, कभी भी intraday ट्रेड लेना होता है ना, तो उसमें हमको कुछ चीज़ें देखनी होती है, ठीक है। और वो ये है दोस्तों कि मार्केट उस दिन पे कैसे रिएक्ट कर रहा है। एक तो मैंने ग्लोबल इंडाइसिस की सिचुएशन तो आपको कई सारी वीडियोस में बताई है, उस अकॉर्डिंग भी आप intraday में आपको क्या लगता है मार्केट बेरिश रहेगा बुलिश रहेगा, ये समझें पहले तो। और बाकी दूसरी चीज़ ये भी दिमाग में रखें कि हमारे nifty फिफ्टी का ट्रेंड कैसा बना हुआ है। तो देखो दोस्तों, ट्रेंड जो बना होता है उसमें पॉजिटिव ट्रेंड के साथ में पॉजिटिव ट्रेड्स लेने चाहिए, उसमें जो है सफलता की बहुत चांसेस होती है, हमारे ट्रेड्स के सफल होने की चांसेस होती है। जैसे देखिए मार्केट गैप अप ओपन हुआ था 24 दिसंबर के दिन और फिर उसमें एक आई सेल ऑफ। सेल ऑफ जब आई तो उसके बाद वापस से ये 200 डे का मूविंग एवरेज पे आने के बाद जो इसके रिएक्शन रही वो बड़ी साइडवेज ही रही। और फिर जैसे ही यहाँ पे ब्रेकआउट की ये कुछ कैंडल्स दिखी दोस्तों, तो उसके बाद में आपको समझ आ जाना चाहिए, आपको एंट्री लेनी चाहिए, पच्चीस तीस पॉइंट पचास पॉइंट का मूव लेना चाहिए और अपने टारगेट को अचीव करने के बाद में जो है एग्जिट कर देना चाहिए। छोटे छोटे टारगेट लगाओ। अब देखो यहाँ पे रेजिस्टेंस कहाँ पे फेस करेगा मार्केट, तो यही जो है दोस्तों, एक मिनट मैं यहाँ पे बता देता हूँ आपको। यहाँ पे अगर देखोगे दोस्तों पाँच मिनट का candle chart चल रहा है, तो ये जो सपोर्ट है दोस्तों वही अब रेजिस्टेंस की तरह फेस करेगा, यही रेजिस्टेंस की तरह फेस करेगा। ये यहाँ पे ब्रेक करने की कोशिश की इसने लेकिन ब्रेक नहीं कर पाया, तो ये रेजिस्ट होके वापस यहीं पे आ जाएगा। और फिर जैसे नीचे टू हंड्रेड डे के मूविंग एवरेज से नीचे खुला मार्केट, फटाफट से दोस्तों तेज़ी आ गई, ठीक है, क्योंकि हमको ये पता है कि बुलिश ट्रेंड तो बना हुआ है, मार्केट जो है ये फेक जो है इसमें गिरावट आ रही है। तो जैसे ही ये गिरावट आई, अगर आप जो है दोस्तों उस वक्त पे अगर रिस्की ट्रेड से ले सकते हो तो ऐसे पॉइंट्स पे तभी ले पाओगे, नहीं तो जब आप कंफर्मेशन हो जाएगा और मार्केट जैसे ही ये 200 का मूविंग एवरेज वापस से ब्रेक करके ऊपर आ जाएगा, फिर यहाँ पे जैसे रेस्ट किया मार्केट ने 200 डे के मूविंग एवरेज पे, तो फिर वापस से तेज़ी एक चालू हो जाती है। तो आपको यहाँ पे सही सही लोकेशन पे जाके स्कैल्प करना चाहिए दोस्तों, ठीक है। और इस तरीके से जो है फिर जब वापस से ट्रेंड चालू हो गया तो फिर ब्रेक ये गैप अप खुला और फिर साइडवेज रहा, तो फिर आपको मौका कहाँ पे मिलता है आखिर में, तो मौका अच्छा अगर ट्रेंड के साथ ट्रेड लेना है तो ये मूविंग एवरेजेस का यूज़ करना चाहिए। और देखिए दोस्तों इसमें फिर आपको देखना चाहिए ये कैंडल स्टिक किस तरह से वर्क कर रहा है। तो ये बुलिश एनगल्फिंग का साइन है दोस्तों, बुलिश एनगल्फिंग का साइन है। यहाँ पे भी देखोगे दोस्तों तो ये जो है बुलिश पैटर्न बना है दोस्तों। इसके बाद में आपको एक तेज़ी का ट्रेड लेना चाहिए, इतना जो है पॉइंट को कैप्चर करना चाहिए और इस तरीके से आपको ट्रेड से लेते चलना होता है दोस्तों intraday trading पे, ठीक है। इसके बाद में आप यहाँ पे भी देखोगे तो ये मूविंग एवरेज पर आता है, फिर एक बुलिश सा पैटर्न जब आपको लगता है बन गया है फिर आप एंट्री ले सकते हो। हो सकता है आप बी टी एस टी भी कर सकते हो दोस्तों, आज खरीद लिया कल बेच दिया, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आप जो है कुल मिलाकर के दोस्तों आप trading करते हो। और ये जो है दोस्तों फिर trading करने के बहुत सारे तरीके होते हैं यहाँ पे, ठीक है। या तो आप मॉर्निंग ब्रेकआउट के साथ भी ट्रेड ले सकते हो, ये थोड़ा रिस्की होता है। बाकी ये कि मूविंग एवरेजेस पे आके जब मार्केट रेस्ट करता है और आपको लगता है कि यहाँ पे जो है ऐसा कुछ पैटर्न बन रहा है कि बुलिशनेस जारी रहेगी, तो फिर आप जो है 25-50 पॉइंट nifty पर जो है ग्रेस्प करने के लिए जो है फिर trading करते हो और फिर आप अच्छे खासे 25 से 50 पॉइंट इस तरीके से लेते जाते हो, ठीक है। और कई बारी दोस्तों आपको, और साथ ही साथ दोस्तों ये जो कुछ भी काम होता है उसमें स्टॉप लॉस लगाना होता है। अब जैसे यहाँ पे अगर आप ट्रेड ले रहे होंगे तो अगर मान लो फॉर एग्जांपल यहाँ पे, तो दोस्तों यहाँ स्टॉप लॉस नीचे लगेगा, ठीक है। ये बुलिश एनगल्फिंग साइन देखने के बाद में अगर आप एक ट्रेड लेते हो फॉर एग्जांपल, भले ट्रेड सफल हो या नहीं हो, लेकिन दोस्तों आप ट्रेड लोगे तो स्टॉप लॉस कहीं लगाओगे तो यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाओगे 17,340 के आसपास, ठीक है। और इसी तरीके से दोस्तों जैसे ये बड़ा ब्रेकआउट देखोगे तो ये सेल ऑफ जैसे ही आई ना, तो इसके बाद में ये फिर ग्रीन कैंडल बनी, तो इसको देख करके जो है ऐसा पैटर्न बनता है कि दोस्तों यहाँ पे जब आप ट्रेड लोगे तो ये जो जोन है दोस्तों इसके नीचे जाके स्टॉप लॉस लगाओगे, ताकि आप कम से कम पॉइंट जो है मार्केट को दो और बाकी जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है आप रिटर्न लो, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों ये सब प्रैक्टिस का मामला है और जितना ज़्यादा आप इसकी स्टडी करोगे, वर्क करोगे, तब जाके आपको चीज़ें समझ आएंगी। ये वीडियो भी बहुत ज़्यादा बड़ी बन गई होगी दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों मैं आपको जो है बहुत सारे कैंडल स्टिक के चार्ट पैटर्न बताऊंगा और वो कैंडल स्टिक के चार्ट्स की मदद से जो है आपको समझने को मिलेगा कि किस तरीके से कैंडल स्टिक के कितने तरीके के पैटर्न्स होते हैं और उन पैटर्न्स का यूज़ करके और मूविंग एवरेजेस का भी यूज़ करके हम किस तरह से intraday बेसिस पर जो है अच्छा खासा nifty के फ्यूचर लॉट्स की मदद से जो है रिटर्न बनाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, description box को जा कर के ज़रूर चेक करें कि वहाँ पे जो भी इंपॉर्टेंट कंटेंट है उनसे आप क्या सीख सकते हो और कैसे आप अपनी।
stock market की लर्निंग को बढ़ा सकते हो। चलिए दोस्तों, वीडियो को अभी एंड करते हैं। वीडियो के साथ एंड तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।